Dear students, today I will explain you the remaining part of lesson 12. प्यारे विद्यार्थियों, आज मैं आपको लेसन 12 का जो बचा हुआ भाग है उसे समझाऊंगी। जैसा कि आपने सेकंड पार्ट में समझा था कि एक फार्मर का बेटा, एक किसान का बेटा प्रिंसेस को फ्री कराने के लिए, राजकुमारी को मुक्त कराने के लिए जाता है और जो रिडल्स, जो पहेलियाँ वह तीनों राजकुमारों से पूछती है, विक्ड फेरी जो दुष्ट परी है, जो पहेलियाँ राजकुमारों से पूछती है, वही तीनों पहेलियाँ वह किसान के बेटे बेटे से भी पूछती है। अब वन बाय वन वह उन सारी ही रिडल्स का आंसर देता है, वो मैं आप आज आपको समझाऊंगी। He solved her first riddle as, उसने उसकी पहली पहेली हल की दुष्ट परी की इस तरह से, I have two ears but only one tongue so that I should listen more than I speak. मेरे दो कान हैं लेकिन एक ही जीभ है, इसलिए मैं बोलने के बजाय ज़्यादा सुनता हूँ। इसीलिए भगवान ने दो कान दिए हैं और एक मुंह दिया है, सॉरी एक जीभ दी है, ताकि हम ज़्यादा सुन सकें और कम बोल सकें। He answered the second riddle as I am a son of a poor farmer. दूसरी पहेली का उत्तर देते हुए वह कहता है कि मैं एक गरीब किसान का बेटा हूँ। I have to look after my parents so I have a lot of hard work to do. मुझे अपने माता पिता की देखभाल करनी होती है, देखरेख करनी होती है, इसलिए मुझे कठिन परिश्रम करना पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। That is why I have two hands. इस कारण मेरे दो हाथ हैं। I should not eat all the food that I earn so I have one mouth. हम सारा भोजन नहीं खा सकते जितना हम कमाते हैं, जितना हम कमाते हैं उतना सारा भोजन हम नहीं खा सकते एक बार में, इसलिए हम मेरे एक मुंह है। इस तरह से वह सेकंड रिडल का, दूसरी पहेली का आंसर देता है। The third riddle was solved by him as, और तीसरी पहेली को उसके द्वारा सॉल्व किया गया इस तरह से, माय माइंड इज सुप्रीम, मेरा माइंड या मेरा दिमाग सर्वोच्च है। It should rule my body, thus I have my head above my above my body. यह मेरी बॉडी पर रूल करता है या यह मेरी बॉडी पर, मेरे शरीर पर शासन करता है मेरा दिमाग, मतलब जो मेरा दिमाग कहता है उस तरह से मेरा शरीर चलता है। इसलिए thus I have my head above my body, इसलिए मेरा सिर मेरे शरीर के ऊपर है, मेरी बॉडी के ऊपर है। My body should follow my mind, that is why it lies below my head. मेरा शरीर मेरे माइंड को फॉलो करता है या मेरा शरीर मेरे दिमाग की बात मानता है, उसका अनुसरण करता है, इस कारण वह मेरे सिर से नीचे है। मेरा जो बॉडी है, मेरा जो शरीर है, वह मेरे हेड से नीचे है। इस तरह से तीनों ही पहेलियों का, तीनों ही रिडल्स का जो फार्मर का बेटा होता है, सही आंसर देता है। अब आगे क्या होता है? As soon as the boy solved all the three riddles the wicked fairy lost all her power. जैसे ही लड़के ने सारी पहेलियों को हल कर दिया, दुष्ट परी का, दुष्ट परी जो थी उसका, उसकी सारी शक्तियाँ समाप्त हो गई, नष्ट हो गई। Where is the princess asked the farmer's son. किसान के बेटे ने पूछा दुष्ट परी से कि राजकुमारी कहाँ है। अब वो उसका आंसर देता है। विक्ड फेरी बताती है, when you enter the castle the most beautiful lotus that you saw in the pool is the princess replied the wicked fairy. दुष्ट परी इसका उत्तर देती है, जब वो पूछता है कि राजकुमारी कहाँ है तो दुष्ट परी कहती है, जब तुमने कासल में, किले में प्रवेश किया तो जो पुल में तुमने सबसे सुंदर लोटस देखा, सबसे सुंदर कमल देखा था पुल में, वही राजकुमारी है। Next, and where are the three princes further asked the farmer's son. अब किसान का बेटा आगे पूछता है कि और तीनों राजकुमार कहाँ हैं? They have been converted into three tall trees. वे तीनों तीन बड़े, तीन लंबे पेड़ों में बदल गए हैं। They are near the wall of the garden. Way garden की दीवार के पास खड़े हैं। वे कहाँ हैं? The way garden की या वे बगीचे की दीवार के पास में हैं। After saying this the wicked fairy turned into a big stone. ऐसा कहने के बाद जो दुष्ट परी थी वह एक बड़े से पत्थर में बदल गई। The boy went to the garden and took out the lovely lotus. लड़का गार्डन में गया, बगीचे में गया और उसने उस प्यारे से लोटस को, कमल को निकाला। As he put the lotus on the grass he it turned into a beautiful princess. जैसे ही उस उसने लोटस को, उस कमल को घास पर रखा, वह एक सुंदर राजकुमारी में बदल गया। Then together they went to the trees. फिर वे दोनों, टुगेदर यानी साथ में, फिर वे साथ में दोनों कहाँ गए? ट्रीज के पास गए, उन तीनों पेड़ों के पास गए। The boy touched them and they also turned back into prince.
बॉय ने उन्हें, उस लड़के ने, फार्मर के बेटे ने उन्हें स्पर्श किया, टच किया और वे फिर से राजकुमार में बदल गए पेड़। The farmer took the princess back to her father King Chandraketu. जो फार्मर सन था, वो जो किसान का बेटा था, वह राजकुमारी को उसके पिता राजा चंद्रकेतु के पास ले गया। Chandraketu got his daughter married to the farmer's son and they lived happily after. राजा चंद्रकेतु ने या चंद्रकेतु ने अपनी बेटी की शादी उस किसान के लड़के से की और उसके बाद वे खुशी खुशी रहने लगे। Our lesson has completed now. At last, the moral of the lesson is God sees the truth but waits. भगवान सत्य को देखता है लेकिन थोड़ी प्रतीक्षा करनी होती है। सत्य कभी भी छिपता नहीं है। सत्य को सत्य को या सच को कोई भी छिपा नहीं सकता, लेकिन थोड़ा इंतज़ार करना होता है तो सत्य सामने आ ही जाता है। जिस तरह से प्रिंसेस का और उन तीनों प्रिंस का सत्य सामने आ गया इस स्टोरी में। I hope you will have understood this beautiful story. Thank you so much.